नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। साल 2022 का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है 8 नवंबर को। अभी-अभी दिवाली के अगले दिन सूर्य ग्रहण लगा था और अब देव दिवाली के दिन चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है। हमारे ज्योतिष शास्त्र और हिंदू धर्म में ग्रहण को महत्वपूर्ण माना जाता है। वैसे तो ग्रहण वैज्ञानिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है। चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे आने वाला चंद्र ग्रहण कब लगने वाला है, कौन-कौन से समय चंद्र ग्रहण लगेगा और वह कहां-कहां से दिखाई देगा, गर्भवती को कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है चंद्र ग्रहण के समय, इन सभी बातों को हम विस्तार से जानेंगे, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि अच्छे-अच्छे वीडियोस आप जरूर देख सकें। साल के अंतिम सूर्य ग्रहण के बाद अब साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर मंगलवार के दिन लगेगा। एक्चुअली यह चंद्र ग्रहण कार्तिक पूर्णिमा को लगने जा रहा है और इसी दिन यानी कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को देव दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। यह चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा तथा ऑस्ट्रेलिया, उत्तर और दक्षिण अमेरिका, ईस्ट यूरोप में भी यह दिखेगा। वैसे तो मान्यता है कि ग्रहण काल में चंद्रमा से निकलने वाली किरणों से गर्भवती ने खुद को बचाना है, क्योंकि माना जाता है कि ग्रहण के समय सबसे अधिक नकारात्मक ऊर्जा फैली होती है और इसका बुरा प्रभाव शिशु पर ना पड़े, इसके लिए गर्भवती को घर से बाहर न जाते हुए घर में ही रहने की सलाह दी जाती है। ऐसे भी हो सकता है कि पुराने ज़माने में इलेक्ट्रिसिटी लाइट्स नहीं थी, तब गर्भवती को रात के समय ग्रहण काल में घर से बाहर निकलने के लिए मना किया जाता था ताकि वह पैर फिसल कर ना गिरे या शिशु को कोई नुकसान ना हो। शायद इसीलिए भी गर्भवती को ग्रहण के समय घर से बाहर जाने से मना किया जाता था। इसके अलावा गर्भवती को चंद्र ग्रहण के समय चाकू, सुई या अन्य नुकीली चीज़ों के उपयोग करने से बचना चाहिए। इसके पीछे भी माँ को कोई नुकसान ना हो और शिशु भी सुरक्षित रहे, यही भावना हो सकती है। ग्रहण काल में गर्भवती के विचार सकारात्मक रहे, उसके आजू-बाजू का वातावरण भी ऊर्जावान रहे, इसके लिए ग्रहण के समय गर्भवती ने प्रभु का नाम स्मरण तथा आप गायत्री मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप भी कर सकती है तथा आप आपके इष्ट भगवान का मंत्र जाप कर सकती है। इसे करने से आपको प्रसन्न लगेगा और वातावरण भी सकारात्मक हो जाएगा। मान्यताओं के अनुसार गर्भवती को चंद्र ग्रहण के समय सोना नहीं है।
तथा ग्रहण के समाप्त होने पर गर्भवती स्नान अवश्य करे। यह और ऐसी और मान्यताएं जो गर्भवती को ग्रहण काल में फॉलो करनी है, ऐसी मान्यताएं आप बिल्कुल फॉलो कर सकती है, क्योंकि इन्हें करने से आपको कोई नुकसान नहीं है, बल्कि इन बातों को यदि आप फॉलो करती है तो आपके मन को शांति मिलेगी, जिसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन कुछ घरों में बड़े बुजुर्ग सूतक काल से लेकर ग्रहण समाप्त होने तक गर्भवती को कुछ न खाने पीने की सलाह देते हैं। यह आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपका शिशु आपके ऊपर निर्भर होता है एनर्जी के लिए, डेवलपमेंट के लिए, इसीलिए बेबी को पूरा पोषण मिलने के लिए आपको भूखा नहीं रहना है। यदि आपको भूख प्यास लगती है तो आप इन मान्यताओं को नज़रअंदाज करके कुछ खा पी सकती है। ग्रहण से संबंधित अलग-अलग परिवारों में अलग-अलग नियम हो सकते हैं, मगर कुछ आम और खास नियम जो आपको फॉलो करने हैं वह है, ग्रहण काल में चंद्र के किरणों के डायरेक्ट संपर्क से बचना है, इसलिए आपको हो सके तो घर में ही रहना है। ग्रहण के दौरान सोना नहीं है, आप आराम कर सकती है। ग्रहण काल में आपको भगवान का ध्यान तथा गायत्री मंत्र का उच्चार करना है। ग्रहण काल में भोजन ना पकाए तथा पका हुआ भोजन ग्रहण समाप्त होने के बाद ना खाए। ग्रहण समाप्त होने पर नहा ले। तो इन छोटे-छोटे नियमों को आप ग्रहण काल में निश्चित रूप से अवश्य फॉलो कर सकती है। तो आने वाले चंद्र ग्रहण के समय आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है। इसके साथ-साथ आपको एक बात जानना बहुत ज़रूरी है, आपके भीतर जो शिशु पल रहा है उसे आप सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण बना सकती है। Yes, it is possible with garbh sanskar. आप संजीवन गर्भ संस्कार के साथ इसके लिए जुड़ सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड करें संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।